आपके भी शरीर में हैं फाइबर की कमी तो खाएं ये अहार दोस्तों शारेरिक विकास और स्वस्त रहने के लिए फाइबर बहुत जरूरी है ये भोजन को पचाने में सहायक है इसकी कमी होने पर बवासीर, कॉलिस्ट्रॉल, कब्स, शुगर लेवल बढ़ना जैसी अन्य समस्याओं का सामना करना पड़ता है फाइबर योगत भोजन का सेवन करने से कैंसर, मोटापा, दिल की बिमारियों से बचा जा सकता है हर व्यक्ति को अलग-अलग मात्रा में फाइबर की जरूरत होती है पुरुशों को दिन में 35-40 ग्राम और महिलाओं को 25 ग्राम फाइबर का सेवन जरूरी होता है क्योंकि अधिक मात्रा में फाइबर खाने से कई बार शरीर को बहुत सी समस्याओं का सामना करना पड़ता है आज हम आपको बताएंगे कि कौन सी चीजें खाने से फाइबर की कमी पूरी होती है नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल हेल्थ एन फिटनेस मंत्रा में जिसमें हम हेल्थ और फिटनेस से जुड़ी महत्वपून और रोचक जानकारियां आप तक सबसे पहले पहुँचाते हैं अगर आप चाहें तो ओट्स का उपमा या फिर डोसा बनाकर भी खा सकते हैं सौ ग्राम ओट्स में एक दशमलव साथ प्रतिशत फाइबर होता है जो शरीर को स्वस्त रखता है दूसरा है गीहूं गीहूं से बनी चीजों का सेवन करने से फाइबर की कमी को पूरा किया जा सकता है इसके अलावा चोकर वाले आटे की रोटी खाने से भी शरीर को भरपूर फाइबर मिलता है तीसरा है फल, सेब, नाशपाती जैसे फलों में फाइबर होता है, इनको अच्छे से धो कर बिना छिलका उतारे खाना चाहिए, इससे फाइबर की कमी पूरी हो जाती है चौथा है ब्रॉकली, विटमिन C, केलशियम और फाइबर के गुणों से भरपूर ब्रॉकली को उबाल कर या भून कर खाने से कई बिमारियां दूर होती है पाँचवे नंबर पर है ड्राइफ्रूट्स, ड्राइफ्रूट्स, दही, सलाद, अनाज, रोजाना एक मुठी सेवन करें, इससे कई बिमारियों से पीछा छुडाया जा सकता है और दोस्तों, अंत में भुट्टा, एक भुट्टे में करीब 4 ग्राम फाइबर होता है और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट हेल्थ और फिटनेस से जुड़े वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए